हेलो दोस्तों, मेरा नाम परमजीत, आपका इस चैनल पे स्वागत करता हूं। अगर आप पुस्तक प्रेमी हो तो ये चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और शेयर करें, क्योंकि इस पे बुक्स के ही रिव्यू किए जाते हैं। तो आज मैंने हिंदी का नॉवल पढ़ा जिसका नाम है कच्चा चिट्ठा। तो इसके लेखक हैं गुलशन कुमार, पब्लिकेशन किया है बिगफुट ने और ये दो दो हज़ार बीस में ही प्रकाशित हुआ है। इस नावल के टोटल पन्ने हैं एक सौ उन्यासी। नॉवल की कहानी उन्नीस सौ सतहत्तर से लेकर दो हज़ार दो तक की है। इसमें नॉवल में तीन समानांतर कहानियां चलती हैं। इसमें पहली कहानी है अमोल की। अमोल एक फौजी है और जब वो छुट्टी आता है तो घर वाले उस पर शादी का प्रेशर डालते हैं। तो जब घर वाले माता पिता उनके इमोशनल अत्याचार करते हैं तो वो अपने शादी के लिए घुटने टेक देता है। अमोल पात्र के जरिए ही लेखक ने दाज दहेज पर भी अच्छा करारा व्यंग किया है, जो कि पाठक को बहुत ज़्यादा आनंदित करता है। दूसरी कहानी है कर्ण और सुरभि की, जो कि कॉलेज मीट में पहली नज़र की छुरी से घायल हो जाते हैं और ये कहानी हर एक आशिक को अपनी लगती है। बाकी लेखक ने कोई कमी नहीं छोड़ी कि आपको अपना पहला प्यार याद ना आए। तीसरी कहानी है महावीर और मालती की। महावीर इस नावल में ऐसा पात्र है जो बिल्कुल टूटकर बिखर जाता है और फिर भी वो उम्मीदों के सहारे जिंदगी को खींचता रहता है। महावीर इस नावल की जान है। महावीर जब डाकिया बन जाता है तो इस नावल में रहस्यमयी कहानी शुरू हो जाती है और बहुत ही ज़्यादा दिलचस्पी पैदा कर देता है पाठक के मन में। ये तीनों कहानियां अलग अलग लगती हैं, पर जब कर्ण इंस्पेक्टर बनकर महावीर के बारे में जांच पड़ताल करता है तो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट बन जाता है और तीनों कहानियां एक लगने लगती है। ये लेखक की तारीफ बनती है। और लेखक ने ये उन्नीस सौ सतहत्तर और दो हज़ार दो का जो पीरियड है उसमें कभी अप गए हैं, कभी डाउन गए हैं। It means कभी उन्होंने दो हज़ार की बात की है, कभी दो हज़ार उन्नीस सौ अस्सी की बात की है, कभी दो हज़ार दो की बात की है। किंतु पाठक को पढ़ते पढ़ते एक बार भी ये फील नहीं होता कि मुझे ये दिमाग में नहीं पड़ रहा, मुझे ये समझ नहीं आ रहा, क्योंकि लेखक ने इतने शानदार ढंग से लिखा है कि पाठक के मन में सारी कहानी अपने आप ही आगे आगे बढ़ती जाती है और साथ में अच्छे से ये सारी कहानी समझ आ जाती है पहले पेज से लेकर अंत तक। बाकी इस उपन्यास में भारत के विकास की सच्चाई को भी बताया गया है कि कैसे ग्रामों की जो ज़मीन है वो हड़पी गई और उनको उजाड़ा गया और कुछ लोगों ने अपना ज़मीर भी इसलिए बेचा, जैसे कि कोई पंचायत के मेंबर हुए, वो ज़मीन हड़पनी थी तो व्यापारियों के साथ वो मिल गए। ये सब चीज़ों का तड़का भी लेखक ने इस उपन्यास में लगाया है। बाकी ये बुक मुझे पर्सनली बहुत अच्छी लगी और मैं सजेशन देता हूँ कि सभी युवाओं को यह किताब जरूर पढ़नी चाहिए। इनमें से बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा। जैसे कि अमोल पात्र है जो शादी के लिए तैयार नहीं होता, तो उस स्थिति को लेखक ने बहुत अच्छे से बयान किया है। हर एक लड़का या लड़की जो शादी नहीं करवाना चाहता वो अपने आप को उस स्टोरी के साथ अटैच करेगा। बाद में जब दाज दहेज की बात आती है तो उसमें भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। लेखक ने इसमें कहानियों में अच्छा खासा ज्ञान का तड़का लगाया है, क्योंकि लेखक को बहुत ज़्यादा तजर्बा है घूमने से। बेसिकली वो राजस्थान से बिलोंग करते हैं, फिर उन्होंने चंडीगढ़ पढ़ाई की, उसके बाद वो दिल्ली गए। तो इन सब का जो एक सफ़रनामा है लेखक का, तो वो किताब में भी साफ दिखता है कि उसको कितना ज़्यादा तजर्बा है। वीडियो अच्छी लगी तो शेयर करना और बुक्स की ज़्यादा जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना। अगर कोई लेखक अपनी किताब का रिव्यू चाहता है तो वो मुझे किताब भेज सकता है। बाकी इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। बाकी मिलते हैं नई वीडियो के साथ, नई किताब के साथ। तब तक के लिए ज़िंदगी जिंदाबाद।